Hello everyone, मैं मनोच कुमार तिवारी, मैं integration का next वीडियो लेकर आपके सामने मौजूद हूँ मैं last वीडियो में आप लोगों से discuss किया था some special integration के बारे में some special integration में different different type का problem, अगर आपके पास quadratic के form में है तो quadratic को हम किस तास से perfect square बनाते हैं, उसके बाद बताएं थे कि अगर quadratic x के रूप में नहीं है तो इसको हम t मानते हैं, लेकिन आप इस सब में गौर किये होंगे कि आपको perfect square बनाने में 4-5 step लग रहा था, अभी तक हम जो भी method बताएं थे, वो सारा school का method था, आप उसको school में apply करेंगे, लेकिन competition में अगर सम special integration से related कुछ problem आता है, तो उस type के problem में उतना लंबा हम नहीं की जाएंगे, तो यहाँ पे आपनों से हम sort कर discuss करने जा रहे हैं, कि किस तार से हम perfect square तुरंद बनाते हैं, जैसे आप देखे होंगे कि perfect square बनाने में 3-4 step लग रहा था, तो यहाँ पे हम discuss करेंगे कि perfect square हम कैसे तुरंद बना लेंगे, जैसे गौर करें, एक हम general quadratic लेते हैं, ax square प्लस bx प्लस c, यह मेरे पास एक quadratic है, जहाँ पे a 0 के बराबर नहीं है, तो अगर मेरे पास कोई quadratic है, तो हम सबसे पहले क्या करते थे, सम इस spatial integration में कि इसका perfect square बनाते थे, तो हम यहाँ पे इसका perfect square बनाते हैं, और देखते हैं, क्या आता मेरे पास, हम इस पूरे से, आपको जो बता है, perfect square बनाने का तरीका, वही apply करेंगे, हम क्या बता हैं थे, कि x square का coefficient 1 होना चाहिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, x square का coefficient a है, तो x square का coefficient a है, तो होना क्या चाहिए 1, तो सबसे पहले हम a को common लेंगे, तो यहाँ से हम a common ले लिए, तो यह x square प्लस b by ax, प्लस c by a बना, फिर आपको हम क्या बता है थे, कि जैसे यह x square का coefficient 1 बन जा है, आप x के coefficient को देखेंगे, x का जो भी coefficient रहेगा, उसका half करेंगे, और उसके half का square एड़ करेंगे, तो यह क्या बना a, x square प्लस b by ax, इसको हम क्या लिख सकते हैं, b by 2a का whole square, गौर करें, b by 2a का half, प्लस c by a minus b by 2a का whole square बना, अब यह क्या आ जाएगा, a, यहाँ से यहाँ तक को हम क्या लिख सकते हैं, x plus b by 2a का whole square, और इसको अगर हम simplify करें, तो यह c by a minus b square by 4a square है, यहाँ पे a आया, यह x plus b by 2a का whole square आ गया, अगर हम lc m ले, तो अगर हम lc m लेते हैं, तो यह 4a square, यहाँ पे मेरे पास क्या बनेगा, 4ac और इधर मेरे पास क्या बन जाएगा, minus b square, तो यह क्या आगए, x plus b by 2a का whole square, यहाँ पर अगर हम LCM लिए तो 4A square इधर क्या बनेगा 4AC minus B square अब आप गौर करें उपर से अगर हम minus common ले लेते हैं तो यहाँ से अगर हम minus common लेंगे तो मेरे पास क्या आएगा A, X plus B by 2A का whole square minus common ले लिए तो यह B square minus 4AC divide by क्या आगया 4A square अब आप खुद देख सकते हैं B square minus 4AC B square minus 4AC किसके बराबर होता है discriminant के बराबर तो इसके जगा पर हम discriminant रख देंगे तो यह आजाएगा A X plus B by 2A का whole square minus D by 4A square तो मेरे पास क्या था AX square plus BX plus C था हम क्या किये इसको perfect square में change करना है सबसे पहले हम क्या किये A common लिए A common लेने के बाद हम बता चुके हैं कि X के coefficient को देखेंगे यहाँ पर आप खुद देखिए X का coefficient क्या है B by A तो जो X का coefficient रहेगा उसका half उसका half का square add करेंगो subtract तो यहाँ पर B by A है B by A का half क्या बनेगा B by 2A का square और B by 2A का square देखिए यहाँ पर add कि हो यहाँ पर subtract यहाँ से यहाँ तक X plus B by 2A का square यह C by A minus B square by 4A square हम यहाँ पर अगर LC हम ले तो यह 4A square बना यह आपका 4AC minus B square बन गया अब आप देख सकते हैं यहाँ से अगर हम minus common लेते हैं तो minus बाहर B square minus 4AC and B square minus 4AC अपका किसके बराबर होता है D के बराबर तो D divide by क्या आगया 4A square मतलब कि आपके पास आगया AX square plus BX plus C जो है AX square plus BX plus C AX square plus BX plus C का perfect square के form में क्या बनेगा A X plus B by 2A का whole square minus B by 4A square एक चीज़ आपको याद रखना है यहाँ पे यहाँ पे प्लस आया यहाँ पे X का coefficient में देखे प्लस है तो यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस अगर यहाँ minus होता तो यहाँ minus यह point आप याद रखेंगे यहाँ पे AX square plus BX plus C था यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर प्लस दिए यहाँ माइनस अगर है होगा तो यहाँ भी माइनस देंगे अब आप अगर यह formula याद रखते हैं अगर आप इसको ऐसे formula याद रखते हैं कि ax square प्लस bx प्लस c किसके बराबर है a into x प्लस b by 2a का square minus d by 4a square तो आप direct किसी भी quadratic का perfect square बना सकते हैं जैसे हम एक problem देखते हैं dx divide by dx divide by मेरे पास एक problem है x square प्लस 8x प्लस 20 हम इसका perfect square बनाते थे अब देखे direct कैसे बनाएंगे यहाँ पर देखे a a किसके बराबर है 1 के बराबर तो a 1 के बराबर तो इसको direct रिखेंगे dx 1 आ गया फिर bracket x x रिखे plus b यहाँ बे b का काम कौन का रहा है 8 divide by 2a a तो 1 है तो 8 divide by 2a 8 divide by 2a मतलब 8 divide by 2 8 divide by 2 क्या बनता है आपका 4 तो x plus 4 का whole square minus तो minus देएंगे d d का formula आप सब लोग जानते है b square minus 4ac b square b यहाँ पर 8 है तो b का square क्या बनेगा 64 minus 4ac a 1 है c 20 है तो मतलब 64 minus 80 आप देखे खुद 64 minus 80 minus 16 बनेगा यहाँ पर पहले से एक minus है एक minus 16 आ रहा तो minus minus क्या बना plus 16 16 को हम क्या लिख सकते हैं 4 का square divide by 4a square 4a square a तो यहाँ पर 1 है तो divide by आपके पास क्या आ गया 4 तो यह आपके पास आ गया next step में यह क्या बनेगा dx x plus 4 का whole square plus यह cancel हो गया तो उपर 4 बचा तो 4 को हम क्या लिख सकते है 2 square अब आप गौर करें यह perfect square के form में तुरंत आ गया अगर आप चाहते हैं तो यहीं पर इसको हम लिख सकते हैं तो इस method से अगर आपको यह formula याद है ax square plus bx plus c ax square plus bx plus c किसके बराबर होगा a into x plus b by 2a का whole square minus b by 4a square यह आपको याद रखना ax square plus bx plus c किसके बराबर होगा a into x plus b by 2a का whole square minus d by 4a square यहाँ पर प्लस है तो यहाँ प्लस, यहाँ माइनस होगा तो यहाँ पर माइनस देंगे, यहाँ प्लस है तो प्लस, यहाँ माइनस होगा तो यहाँ माइनस देंगे, इससे हर प्रॉब्लिम का perfect square तूरंत बन जाएगा, जो भी quadratic आपको मिलेगा तूरंत आप perfect square बना सकते, इस प्लस 4 डिवाइड बाई A2 प्लस C यह हो गया आपका अंसर लेकिन यह आप केबल कॉंपेटिशन में अप्लाई करेंगे इसको लिग्जामिनेशन में नहीं अप्लाई करेंगे एक और प्राब्लम हम देखते हैं मेरे पास अगर मानि यह यह रूट में होता जैसे dx divide by root under 4x square plus 12x plus 5 है यह यह 4x square plus 12x plus 5 इसका क्या बनाना है perfect square बनाना तुरंद बनाते हैं perfect square dx root under गौड करें A तो देखें पूरे से multiply है तो यहाँ पे A का काम कौन करा 4 तो 4 पूरे से multiply हो गया यह क्या बनेगा x यहाँ पे देखे 12x है तो यहाँ plus है तो यहाँ plus अब क्या B by 2A B by 2A B का काम कौन करा 12 2A A तो 4 है तो 12 by 8 अब खुद देखे 12 by 8 यह 12 by 8 कहा सारा क्या B by 2A B यहाँ पे 12 है 2 A के यहाँ पे 4 12 by 8 को अगर हम cancel करे तो यह आपका क्या बनेगा 3 by 2 तो यह आगे आपका 3 by 2 का X plus 3 by 2 का whole square आगे अब formula का minus तो formula का minus अब क्या बोलें D D क्या बनता B square minus 4AC B क्या है 12 तो 12 का है square 144 minus 4AC तो 4AC 4 into 4 16 16 into 5 80 तो यह 80 बना 144 minus 80 तो 144 minus 80 क्या बनेगा 64 बनेगा तो यहाँ पे 64 64 का मतब 8 का square divide by 4A square देख सकते हैं 4A square A यहाँ पे 4 है तो 4A square मतब 4 cube आए है अब इसको हम cancel कर सकते हैं तो cancel करेंगे एक ची और देखे यह 4 root के अंदर है बाहर जाएगा तो यह 1 by 2 यह आपका dx बना यह root अंदर क्या बनेगा x plus 3 by 2 का whole square minus यहाँ पे आप गौर करें 8 का square आपका क्या बनता है 64 यह 4 cube भी आपका क्या बनेगा 64 8 का square क्या होता 64 होता हो 4 cube को भी अगर हम देखे 64 मतब यह cut छटके 1 आ रहा है तो यह आपका क्या आगे 1 का square आगे अब आप गौर करें सीधा perfect square में आगे आप formula लगाए result आपके पास आ जाएगा तो यह था आपका perfect square बनाने का एक छोटा से trick जिसमें आपको यह याद रखना है बस दिमाग में यह रखना है कि यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस होगा यहाँ अगर माइनस है तो यहाँ माइनस होगा यह formula अगर आप याद रखते हैं तो sumispecial मतब perfect square आप बहुत आसानी से बना सकते हैं और यह formula आपको याद रखना भी चाहिए क्योंकि sumispecial integration जो perfect square बनाने का जो process है आप आगे देखेंगे कि कुछ-कुछ problem बहुत लंबा होने के बाद बीच में आपको perfect square बनाना होगा अगर उसमें भी आप perfect square बनाने में 4-5 step लेंगे तो बहुत लंबा चला जाएगा इस school में तो आपके पास कोई उपाई नहीं है आपको लंबा ही कीचना है लेकिन competition में आपके पास time का कमी होता है तो इसलिए आपको यह formula याद रखना चाहिए competition के लिए तो इस टाइक में problem को बनाए एक हम problem देते हैं आपको आप इसका perfect square बना के दिखाएंगे इसी के मदद से और जो answer आएगा उसका answer आप comment box पे comment भी करेंगे सभी लोग याद रखे एक question हम दे रहे हैं perfect square बनाने के लिए आपको इसी method से बनाना है और उसका answer सभी लोगों को comment box पे comment करना है question है 2x square या फिर x square minus x plus 1 इसका perfect square बनाके आप लोग comment box पे comment करेंगे कि इसका perfect square क्या आए तो इस type के problem को देखें मतलब इस process से भी practice करें इसके बावजीद अगर आपको कोई confusion हो तो मेरे से पूछें thank you very much